दोस्तों, अगर आप एक CSC VLE हैं या फिर साइबर कैफ़े चलाते हैं और आप सभी पैन कार्ड की सर्विसेज में काम करते हैं तो आप सभी के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है। R K N S D L dot online P S A dot com के अंदर UTI की सर्विस में एक बार फिर से बड़ा बदलाव हो चुका है। इस सर्विस के अंदर अब आप सभी UTI के द्वारा पैन कार्ड बायोमेट्रिक और ओटीपी के माध्यम से बना सकते हैं और जो कूपन परचेज का सिस्टम था वो भी अब ख़त्म हो चुका है। अब डायरेक्ट आपके वॉलेट से ही पैसे कटेंगे। अब आपको कोई भी कूपन बाई करने की आवश्यकता नहीं है। आज के इस वीडियो में बताएंगे कि आप सभी किस प्रकार से UTI के माध्यम से पैन कार्ड अप्लाई करेंगे। फिजिकल मोड और डिजिटल मोड दोनों प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। जितने भी हमारे भाइयों ने हमारे इस पोर्टल का आईडी और पासवर्ड लिया हुआ है, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। यह वीडियो ट्रेनिंग पर्पस के तौर पे बनाया जा रहा है, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें ताकि आपको पैन कार्ड अप्लाई करने में कोई भी समस्या का सामना ना करना पड़े। तो सबसे पहले आप सभी को अपनी आईडी पासवर्ड से इस पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहीं पे आपको नीचे दिखाई देगा UTI 2.0 service को यहाँ पर लॉन्च कर दिया गया है। इसी सर्विस के माध्यम से अब आप सभी बायोमेट्रिक के माध्यम से और ओटीपी के माध्यम से लोगों के पैन कार्ड को अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ से फिजिकल मोड के द्वारा भी आप सभी पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। अब कूपन परचेस की कोई भी आवश्यकता नहीं होगी, सीधा आपकी वॉलेट से ही बैलेंस कट होगा। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको इसके अंदर लॉगिन होना है। लॉगिन होने के बाद आपको अपने वॉलेट के अंदर बैलेंस को ऐड कर लेना है। अगर आपकी वॉलेट में बैलेंस नहीं होगा तो यहाँ से आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो जितना भी आपको पैन कार्ड बनाना है उस हिसाब से आप यहाँ पे बैलेंस को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने जो है बैलेंस को ऐड कर रखा है हमारे वॉलेट में, यहाँ पर भी फिलहाल एक सौ पंद्रह रुपये हैं। तो चलिए हम यहाँ पर UTI का पैन कार्ड अप्लाई करते हैं। इसके लिए सीधा हम UTI 2.0 पर क्लिक करेंगे, अप्लाई पैन कार्ड पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फिर जब आप फर्स्ट टाइम इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से एक इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे लॉगिन टू UTI पोर्टल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक कर देंगे, आप सभी के सामने इस प्रकार से आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम इस पोर्टल पे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा क्लिक here का, उस पर क्लिक करके आपको अपना एक नॉर्मल सा रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा, उसको फिल कर देना है। उसके बाद आप सबमिट करेंगे तो आप जो है इसके अंदर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे। इसके बाद फिर आपको यहाँ पर अप्लाई न्यू पैन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नया पैन कार्ड बनाने के लिए application for new PAN forty nine ये पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक कर देते हैं, आप सभी के सामने इस प्रकार से ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप सभी के सामने इस प्रकार से दो ऑप्शंस आएगा, पहला है फिजिकल मोड और सेकंड है यहाँ पर डिजिटल मोड। अगर आपको किसी व्यक्ति का पैन कार्ड UTI के थ्रू बायोमेट्रिक से या ओटीपी के द्वारा बनाना है तो आपको डिजिटल मोड का सिलेक्शन करना है। डिजिटल मोड से जब भी आप पैन कार्ड बनाएंगे तो आपको कोई भी फिजिकल कॉपी ना ही कहीं भेजना पड़ेगा और ना ही कहीं आपको अपलोड करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप फिजिकल मोड से बनाना चाहते हैं, यानी कि आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करके बनाना है, तो इस केस में आपको फिजिकल मोड का सिलेक्शन करना है और इसके बाद यहाँ पर स्टेट ऑफ the applicant पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको जो इस प्रकार से ऑप्शंस मिलेगा तो यहाँ पर आप इंडिविजुअल का सिलेक्शन करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको जो है पूछा जा रहा है एनआरआई है कैटेगरी में आप आते हैं तो यहाँ पर आपको नो कर देना है। आप जो है इंडिया में हैं तो आप एनआरआई कैटेगरी में नहीं आते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको both physical PAN card and e PAN card पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। देन जैसे ही दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक कर देते हैं, सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद नीचे आएंगे, पर्सनल डिटेल में आपको यहाँ पर टाइटल का सिलेक्शन कर लेना है। लड़का है या लड़की है उसके हिसाब से आप यहाँ पे उसका सिलेक्शन करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको उसका लास्ट नेम डालना है, फर्स्ट नेम में फर्स्ट नेम डालेंगे और मिडल नेम में आपको मिडल नेम डाल देना है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे पूछ रहा है कि उस व्यक्ति का कोई और एक्स्ट्रा नेम है, अगर है तो क्लिक करेंगे, इस पर येस करेंगे, अदरवाइज आपको यहाँ पर नो कर देना है। नीचे आएंगे, आपका जेंडर का सिलेक्शन करना है, यहाँ पर आपको उसका डेट ऑफ बर्थ डालना है। एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन पे आप एक बार क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको रेजिडेंस का सिलेक्शन करना होगा। यहाँ पे जो भी उसका स्टेट है, स्टेट का सिलेक्शन आप यहाँ से करेंगे और इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। आधार कार्ड में जैसा नेम दिया गया उस नेम को आप यहाँ डालेंगे और इसके बाद फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से ऑप्शंस आ जाएगा डॉक्यूमेंट डिटेल का। अब यहाँ पर आप इस प्रकार से नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको तीनों में आधार को सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। इसके बाद यहाँ पर हम तीनों में आधार को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सीधा आपको यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो ट्रांजैक्शन पिन नंबर है वो भी आपको शो हो जाएगा कि आपका जो ट्रांजैक्शन पिन है वो एक दो तीन चार है, क्योंकि ये सर्विस नई नई लॉन्च हुई है तो काफ़ी सारे हमारे जो रिटेलर भाई हैं उनको पता नहीं होगा, तो इसीलिए यहाँ पे हमने नोटिफिकेशन लगवा दिया है कि आपका जो पिन है वो एक दो तीन चार है, आप इसको चाहें तो बाद में चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना पिन डालेंगे एक दो तीन चार और यहाँ पर आपको मेक के पेमेंट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देखेंगे आपका पैन का जो कार्ड का जो प्राइस है यहाँ पे सौ रुपये कट रहा है। जिस हिसाब से आप यहाँ पे पैन कार्ड अप्लाई करेंगे उस हिसाब से आपका यहाँ पे पेमेंट कट होगा आपकी वॉलेट से। यहाँ पे कोई भी कूपन वाला सिस्टम नहीं है। इसके बाद फिर आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे आप चेक आधार पे एक बार क्लिक करके पता लगा लेंगे कि इसके आधार से पैन कार्ड बना हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे हम चेक आधार पे क्लिक करेंगे तो इसके आधार से भी कोई भी पैन कार्ड नहीं बना है, अच्छी बात है। अब यहाँ पे आपको जो है कॉन्टैक्ट डिटेल दिखाई देगा।
तो यहाँ पे इंडिया रहेगा। इसके बाद आप सभी यहाँ पर उस व्यक्ति का मोबाइल पे क्लिक करके मोबाइल नंबर यहाँ डाल देंगे। ईमेल आईडी आपको यहाँ डालना है और इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है पेरेंट डिटेल, तो पेरेंट डिटेल में आपको यहाँ पर नो पे टिक करना है और यहाँ पे उसके फादर का लास्ट नेम डालना है, फर्स्ट नेम यहाँ डालेंगे और अगर कोई मिडल नेम है तो आप यहाँ डाल सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ पर फिर आपको नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर आप सभी के सामने यहाँ पर एड्रेस डिटेल आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको उसका रेसिडेंटल एड्रेस फिल कर देना है, जैसा कि उसके आधार कार्ड में उसका एड्रेस है उसी एड्रेस को आपको सेम टू सेम यहाँ पे रेसिडेंट एड्रेस में फिल कर देना है। ऑफिस एड्रेस डालना कंपलसरी नहीं है तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको सोर्स ऑफ इनकम में आपको यहाँ पर नो इनकम कर देना है या फिर आप यहाँ पे इनकम फॉर अदर सोर्स पर भी क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे ओके पर क्लिक करेंगे और फिर आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से एक पॉपअप शो हो जाएगा, please check AO code detail, आपको ओके पर क्लिक करना है और इसके बाद आपके एरिया का एओ कोड आ जाएगा। इसको देख लेने के बाद आप सभी इस प्रकार से स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, सेलेक्ट कैपेसिटी पर आपको क्लिक करना है, हिम सेल्फ पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको वेरिफिकेशन प्लेस में जिस जगह से आप अप्लाई कर रहे हैं उस जगह का भी नाम आप डाल सकते हैं या फिर जैसा उसके आधार कार्ड के गांव का नाम है या डिस्ट्रिक्ट या स्टेट का नाम है वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस स्टेप पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आप सभी जो है तीनों में आधार आपने सेलेक्ट किया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अप्लीकेंट की फ़ोटो और सिग्नेचर को भी अपलोड करना होगा, जिसका साइज़ यहाँ बताया गया है। फ़ोटो जो है 300 डीपीआई में होना चाहिए, कलर में 213 बाई 213 पिक्सल में 30 केबी के अंदर, और सिग्नेचर यहाँ पर 600 डीपीआई में होना चाहिए ब्लैक एंड वाइट पेपर पे। यहाँ पर जो है साइज़ रहेगा 60 केबी। तो इस प्रकार से चलिए अब यहाँ पे हम सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे तो सबमिट वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आप सभी का इस प्रकार से फॉर्म 49 ए का रिसीविंग जनरेट हो जाएगा। अब यहाँ पे इस प्रकार से आएंगे और इसको आप यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको आप प्रिंट कर लेंगे। तो इनको प्रिंट कर लिया है। रिसीविंग को प्रिंट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ फॉर्म पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपका पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपका पीडीएफ फॉर्म इस प्रकार से यहाँ पर आप सभी के सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको उस अप्लीकेंट की फ़ोटो को आपको चिपका देना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद यहाँ सिग्नेचर करवाएंगे, नीचे आएंगे सबसे नीचे, इसमें भी आपको उसका सिग्नेचर करवा लेना है। और सिग्नेचर चिपका लेने के बाद प्रॉपर तरीके से रेडी हो जाएगा। इसके बाद इसी फॉर्म के अंदर ही आपको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी को भी अटैच करना है, एक ही पीडीएफ में बना लेना है। डॉक्यूमेंट को रेडी कर लिया है। अब डॉक्यूमेंट को अपलोड करने की बारी है। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए हम सिंपल अप्लाई न्यू पैन पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ आएंगे अपलोड डॉक्यूमेंट पे, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आप सभी देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट हमें अपलोड करना है इस प्रकार से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपने उसको अलग अलग सिग्नेचर और फोटो को किया हुआ है, तो फिर आप अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अदरवाइज आपको क्रॉप एंड अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आप सभी के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आता है। आप इस पे ब्राउज पे क्लिक करेंगे और जहां पर भी आपने अपने पीडीएफ को बना के रखा है उस पीडीएफ को आप सेलेक्ट करेंगे और यहां पर आप ओपन पे क्लिक करेंगे और यहां पर आप अपलोड पीडीएफ फाइल पर क्लिक कर देंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाने के बाद आप सभी के सामने इस प्रकार से पेज के रूप में दिखाई देगा। अब सबसे पहले आपको जिस फॉर्म में फ़ोटो लगा उसको सेलेक्ट करना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद इस प्रकार से आप नीचे आएंगे और यहाँ से आपको इस फोटो को क्रॉप कर लेना है अपने माउस की मदद से। इस प्रकार से फ़ोटो को प्रॉपर क्रॉप करना है। ध्यान रहे अगल बगल का फालतू एक्स्ट्रा पार्ट नहीं आना चाहिए। इस प्रकार से हमने जो है क्रॉप कर लिया है। अब यहाँ पे हम क्रॉप इमेज पर क्लिक करेंगे। ये फ़ोटो आ चुकी है। इस फोटो को हम उठाकर फ़ोटो में डाल देंगे। तो यहाँ पे फ़ोटो में आ चुकी है। अब ठीक इसी प्रकार से हमें सिग्नेचर लेना है। तो सिग्नेचर लेने के लिए आपको पैन का जो सेकंड फॉर्म है उसको सेलेक्ट कर लेना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से आप सभी को नीचे चले आना है और इसी को भी आप इस प्रकार से माउस की मदद से इसे कट कर लेंगे। इस इमेज को भी आप ऐसे, और इसके बाद फिर आपको क्रॉप इमेज पर क्लिक करना है और इस प्रकार से इस इमेज को आपको उठाकर सिग्नेचर वाले में टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा काम कंप्लीट है। अब सिंपल से हम यहाँ पे अपलोड पिक्चर एंड सिग्नेचर पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं हमारा जो डॉक्यूमेंट है सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है, वेल डन लिखा हुआ आ चुका है। यहाँ देख सकते हैं हम यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे अब तो यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है प्रॉपर तरीके से अपलोड हो चुका है। अपने डॉक्यूमेंट को देखने के लिए आप सीधा भी अपलोड डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। बाकी यह जो पैन कार्ड है लगभग दो से तीन दिन के अंदर, चार दिन के अंदर बन के आपकी ईमेल आईडी पे आ जाएगा और बाई पोस्ट दस से पंद्रह दिन के अंदर आपके घर पर भी पहुंच जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ गए हैं कि किस प्रकार से आप सभी इस पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो में हमने आपको फिजिकल पैन कार्ड के बारे में बताया है। नेक्स्ट वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप सभी किस प्रकार से UTI के द्वारा डिजिटल मोड के द्वारा पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अभी तक आपने इस पोर्टल का आईडी व पासवर्ड नहीं लिया है, रजिस्ट्रेशन लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप लोग रजिस्ट्रेशन करके आईडी तुरंत ले सकते हैं और तुरंत ही अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।